नमस्कार दोस्तों, Manoj Cyber Cafe की यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, Delhi DSSSB की तरफ से नोटिस दिया गया है। पीजीटी जो टीचर हैं उनके एग्ज़ाम के लिए नोटिस आया है। सात जून को ये एग्ज़ाम नोटिस आया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सात जून को ये एग्ज़ाम नोटिस दिया गया है। Notification of online examination for the various post of codes directed to education G N C T D schedule on पच्चीस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस जून दो हज़ार इक्कीस। ठीक है, अभी जून में ये एग्ज़ाम होंगे। ठीक है, और जिस जिसके ये एग्ज़ाम है ये भाई जो पोस्ट कोड है भाई अपना वो पोस्ट के अनुसार एक बार प्रॉपर चेक कर लें, कोई कंफ्यूजन ना हो। This has reference to DSSSB notification number F double five two four eight exam DSSSB दो हज़ार इक्कीस उनचास ग्यारह अठारह डेटेड तीन जून दो हज़ार इक्कीस vide which online exam scheduled between आठ जून से आठ जून से हैं जो बीस जून तक जो एग्ज़ाम शेड्यूल किए गए थे उसको बाद में जो है थोड़ा चेंज कर दिया गया था। अब इसका जो नया शेड्यूल दिया गया है, जो शेड्यूल क्या है दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो 25 जून को फ्राइडे को पहला एग्ज़ाम होगा। एडवर्टाइजमेंट नंबर है जो आपको यहाँ पे चेक कर लेनी है। आपका जो फार्म आपने भर रखा है उसके ऊपर एडवर्टाइजमेंट नंबर और पोस्ट कोड आपका लिखा है। ठीक है, जब आपने फॉर्म भरा था DSSSB का जो प्रिंट निकलता है सिंगल पेज पे प्रिंट निकलता है, फोटो के जस्ट ऊपर की तरफ एक लाइन लिखी होती है, आपने किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, पोस्ट कोड क्या है और एडवर्टाइजमेंट नंबर क्या है, ये आपको ज़रूर चेक कर लेना है। ठीक है, 25 तारीख को जो है पहला एग्जाम है फ्राइडे को, PGT sociology, PGT sociology male female दोनों का यहाँ पे एग्जाम होगा। 28 जून को यहाँ पे चार बटे दो हज़ार बीस, दो बटे दो हज़ार बीस पोस्ट कोड ये दिया हुआ है। पीजीटी हिस्ट्री फीमेल और मेल दोनों का यहाँ पे एग्ज़ाम होगा। पीजीटी हिस्ट्री में फीमेल का है और कॉमर्स में मेल का है। ठीक है, इसके आगे जो है दोस्तों यहाँ पे उनतीस जून का एग्ज़ाम है, दो बटे दो हज़ार बीस, चार बटे दो हज़ार बीस, चार बटे दो हज़ार बीस पोस्ट कोड ये दिए गए हैं, ये आपके प्रॉपर चेक कर लेने हैं आपको। PGT physics female, PGT physical education male और पीजीटी फिजिकल एजुकेशन फीमेल, इन सभी के एग्ज़ाम होंगे उनतीस जून को। उसके आगे है जो दोस्तों तीस जून को यहाँ पे एग्ज़ाम दिया गया है। तीस जून को है जो वेडनेसडे को है, दो बटे दो हज़ार बीस दोनों पोस्ट कोड हैं यहाँ पे छब्बीस बटे बीस। पीजीटी इंग्लिश फीमेल और पीजीटी इंग्लिश यहाँ पे फीमेल, यहाँ पे कुछ कंफ्यूजन है मुझे लग रहा है, यहाँ पे मेल फीमेल दोनों का आना चाहिए था, तो एक ही जगह दोनों नहीं हो सकते। आ, एक ही दिन में यहाँ पे तीस जून दो हज़ार इक्कीस को पोस्ट जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है दो बटे दो हज़ार बीस, छब्बीस बटे दो, छब्बीस बटे बीस है जो यहाँ पे पोस्ट कोड है। तो एक बार आप सभी इसको चेक कर लेंगे। पीजीटी इंग्लिश फीमेल लिखा हुआ है तो यहाँ पे एक का मेल होना चाहिए। ठीक है, Further name of examination centre and timing shall be monetize mention mention in admit card. जो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे आप, उसमें आपका जो है डेट और टाइम जो प्रॉपर है आपका एडमिट कार्ड में मेंशन है, कहाँ पे एग्जाम होगा आपका, किस सेंटर पे आपका एग्जाम होगा, ठीक है। एडमिट कार्ड पे आपको निकालना है, सभी उसमें देख सकते हैं। The examination schedule of the remaining post code will be notified in due course. और यहाँ पे है जो अगला नोटिस मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके साथ एक नोटिस और दिया हुआ है जो सभी को ज़रूरी देखना होता है। एग्ज़ाम डेट तो दोस्तों ठीक है आपको पता लग गई है, तो उसके साथ ही कुछ नोटिफिकेशन में देखना ज़रूरी होता है। जो candidate are advise to update their email address, mobile number for future communication. DSSSB में आपका जो है कोई भी मैसेज और ईमेल होता है वो आपके मोबाइल पे और ईमेल पे प्रॉपर दिया जाता है, तो आप हमेशा अपने फार्म में ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर अपडेट रखें। Name of examination centre and date of examination timing shall be mention on e admit card. जब आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे तो उसमें आपकी पूरी जानकारी दी जाएगी आपको कि आपका एग्जाम किस टाइम और किस सेंटर पे आपका होगा। Detail instruction regarding online examination and downloading e admit card will be given shortly on official website. DSSSB की आपको वेबसाइट है, डी ट्रिपल एस, ठीक है, DSSSB online. आपको ये वेबसाइट रेगुलर चेक करनी है, उसमें आपका जो है शेड्यूल यहाँ पे दे दिया जाएगा। एडमिट कार्ड जो है जल्दी से जल्दी यहाँ पे वेबसाइट पे आपका अपलोड कर दिया जाएगा। Candidate are advise to visit website, board website और O A R S portal regularly for further information. सभी जानकारी के लिए आपको रेगुलर वेबसाइट पे जो है विजिट करना है। Candidate may also be inform on their regard registered mobile number, sorry, candidate may also be inform on their registered mobile number as additional measure measure but in case of candidate does not get any information on his her registered mobile number due to any reason, then it would not given any rights to the candidate for extension of downloading e admit card re-examination. It is again advised to visit website to the board and OARS portal regularly. तो भी जो इस चीज़ को थोड़ा सभी साथी ध्यान से देखें, इसमें साफ-साफ बोल दिया गया है किसी भी टेक्निकल वजह से अगर आपको भेजा गया मैसेज मोबाइल पर प्राप्त नहीं होता है तो उसमें बोर्ड की कोई जिम्मेवारी नहीं होगी और आप इसके लिए दोबारा क्लेम नहीं कर सकते कि मेरा एग्ज़ाम दोबारा लीजिए और मेरा एडमिट कार्ड जो डाउनलोड करने का टाइम बढ़ा दीजिए। तो जो सभी साथी है सभी इस चीज़ को थोड़ा ध्यान से देखें। जब एडमिट कार्ड का जो टाइम है आपको तुरंत जैसे ही आपको वेबसाइट पर अपडेट होना है तुरंत अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। तीन से चार पेज का इनका एडमिट कार्ड होता है।
इसमें एक पाँच बाई सात की फ़ोटो भी लगती है, जो आपको बड़े वाली फ़ोटो इसमें लगानी है। एडमिट कार्ड थोड़ा इनका टफली होता है, आपको टाइम से वो अपलोड करके अपना जो है डाउनलोड करके प्रिंट कर लेना है, उसको रेडी कर लेना है, ठीक है। बाद में इसमें कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको, और ना ही आप कुछ इसमें कर पाएंगे बाद में, ठीक है। साफ साफ यहाँ पे बोल दिया गया है। Candidate should follow COVID nineteen rule safety measure including wearing mask, social distancing. आपको मास्क वहाँ पे लगा के जाना है, अपना जो भी है सैनिटाइज़र वगैरह अपना पर्सनल लेके जाना है, ठीक है। और these examination will be held in online mode, socially distancing format. तो भाई ये ऑनलाइन के एग्ज़ाम होंगे, सभी जो एग्ज़ाम है ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड होंगे, तो सभी अपना उसके अकॉर्डिंग जो मॉक टेस्ट वगैरह की जो ट्रायल होती है अपना प्रॉपर कर ले, ठीक है। आगे कोई अपडेट होगा तो मैं आपको सभी को बता दूंगा। इस चीज़ को सभी ने देख लिया लगभग। और एडमिट कार्ड इसका थोड़ा टफली होता है, इसमें पाँच बाई सात की फ़ोटो बनवानी होती है, आप वो कहीं पे भी फ़ोटो बनवा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आपको फ़ोटोग्राफर के पास जाना हो। मोबाइल में प्रॉपर फ़ोटो खींच के प्लेन बैकग्राउंड में, किसी प्लेन बैकग्राउंड की जो दीवार है वहाँ पे खड़े होकर आप अपना फ़ोटो खिंचवा सकते हैं, उसको मोबाइल से साफ साफ प्रिंट करवा सकते हैं, वो आपकी फ़ोटो चल जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और इसके रिगार्डिंग DSSSB के रिगार्डिंग आपको कोई भी पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हैं, कोई आपको रिगार्डिंग किसी भी चीज़ से आपको कुछ पूछताछ करनी है तो कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, जय हिंद।